नमस्कार, मैं June Messi from INDIA FIRE NEWS। हम बात करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पोस्टर हम आपको दिखाते हैं, प्रदेश अध्यक्ष की बैठक भारतीय बौद्ध संस्था की तरफ से। सर आपका नाम?
बनते राहुल।
सिर्फ बौद्ध लोगों के लिए है या सबके लिए है सर?
देखिए, ये सामाजिक संस्था है, ये सबके लिए है। और हमारे जो भारतीय बौद्ध संघ के आ, हमारे राष्ट्रीय संरक्षक माननीय जटिया जी उपस्थित हैं और भारतीय बौद्ध संघ में सारे आ, लोग जुड़े हुए हैं। भारतीय बौद्ध संघ में हमारे क्षत्रिय भी जुड़े हैं, ब्राह्मण भी जुड़े हैं, क्योंकि बौद्ध जो बौद्ध धर्म है, भगवान बुद्ध जो थे वो कोई दलित नहीं थे। भगवान बुद्ध ने के ज़माने में सभी जातियों को लेकर के एक मनुष्य कल्याण के लिए हम लोग काम कर रहे हैं और भारतीय बौद्ध संघ मनुष्य कल्याण पे काम कर रहा है।
मोतफ क्या है सर?
लोगों तक पहुंचना, गरीब मजलूम जो लोग हैं, और भारतीय बौद्ध संघ जो है गरीब मजलूमों पे काम करता है, दलित समाज पे काम करता है, और जो सामाजिक समरसता है, सामाजिक समरसता के माध्यम से जो दबे कुचले लोगों हैं उनको उठाने का कार्य हम लोग कर रहे हैं।
किस तरीके के सर?
जैसे गांव है, जो गांव में सामाजिक समान, समा, समानता की ज़रूरत है, क्योंकि शहरों में तो समानता मिलता है लेकिन गांव में समानता नहीं मिलता है, इसलिए भारतीय बौद्ध संघ गांव-गांव में जाकर के समानता की बात करता है। हाल में गुजरात में अभी पिछले साल हम लोगों ने सामाजिक समानता समा, समरसता के माध्यम से संकल्प यात्रा निकाल करके पूरे गांव तक पहुंचे। और भारतीय बौद्ध संघ का पूरा मकसद है कि पूरे देश में जो 400 विधानसभा तक पहुंचना और हर विधानसभा में 50-50 ऐसे वर्कर तैयार करना है जो गरीब लोगों पे कोई जुल्म होता है या किसी व्यक्ति के साथ में कोई हादसा होता है उसके तक वहाँ तक पहुँचने का हम लोगों का ये लक्ष्य है। और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर, भगवान बुद्ध के विचारधाराओं को, साहू जी महाराज के विचारधाराओं, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के विचारधाराओं को, श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी के विचारधाराओं को हर तक पहुंचने का कार्य भारतीय बौद्ध संघ कर रहा है। जो हमारे संत हैं, चाहे गुरु रविदास जी, संत कबीर जी, संत Balmiki जी, जितने भी संत हैं जिन्होंने समाज के लिए काम, काम किया है, उस समाज के लिए जिन्होंने इस जीवन पर्यंत काम किया, उनके विचारों को आगे बढ़ाने का काम हम लोग कर रहे हैं।
स्टार्ट कब से करें सर?
हमारी स्टार्ट हो चुकी है और भारतीय बौद्ध संघ माननीय जटिया जी के नेतृत्व में 14 अक्टूबर को तालकटोरा स्टेडियम में एक बड़ा सम्मेलन करने जा रहा है, क्योंकि 14 अक्टूबर सन उन्नीस सौ छप्पन को बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने नागपुर में 5 लाख अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म ग्रहण किया था। तो हमारा जो मकसद है कि सामाजिक समानता और समरसता, क्योंकि सामाजिक समानता और समरसता के माध्यम से दलित समाज का भला हो सकता है। भगवान बुद्ध ने कहा कि बैर से बैर नहीं मिट सकता, अवैर से अवैर मिटता है। इसलिए हिंसा करने की ज़रूरत नहीं है, लोगों के भाईचारा मिला करके ये कार्य करने की ज़रूरत है।
सर देश में तो यही सब चल रहा है सर।
इसी को तो रोकना है।
इसी चीज़ को रोकने के लिए तो हम लोगों ने कदम उठाया है।
आपने कदम उठाया, अभी हम देखते हैं टीवी खोलते साथ ही दिखाई देते हैं सर। सिर्फ हिंदू लोगों के लिए करेंगे या मुसलमान, ईसाई और दूसरे लोगों के लिए भी करेंगे सर?
जो चाहे सो आए।
देखिए, देश के लिए हम लोग कर रहे हैं न, धर्म पहले नहीं है, पहले देश है। जो हमारे देश में आ, लोग हैं, जो हमारे देश को आ, जो हमारा देश है, उस देश को हम लोग प्यार करते हैं। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने इस देश से प्यार किया है और देश के लिए हम लोग मर रहे हैं और हम देश के लिए कार्य कर रहे हैं। सामाजिक समानता देश से बनता है। समरसता के लिए, समरसता का मतलब है कि सभी लोगों को साथ में ले जाने का।
सर मोदी जी तो कह रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र घोषित करने की, क्या कहना चाहते?
मोदी जी ने तो ऐसा बात कभी कहा ही नहीं कि हिंदू राष्ट्र का, आपके ही मुँह से सुनने। मोदी जी तो सबका विकास, सबका साथ, सबका विकास का नारा है। मोदी जी का हिंदू राष्ट्र का कोई नारा है ही नहीं है।
सबका साथ सबका विकास। अभी तो सर आपको आप बताइए सर, किसका साथ हो रहा है, किसका विकास हो रहा है?
देखिए, सबका साथ हो रहा, सबको विकास होगा। आज मैं आपको बता दूं, दस साल पहले की बात बताऊं, जो गरीब महिलाएं थी, जो खुले में शौचालय करती थी, आज वो उनके लिए प्रधानमंत्री जी ने एक कदम उठाया कि गरीब महिलाएं जो गांव में रहती हैं उनको भी स्वच्छ सम्मान मिले। तो नारियों का सम्मान सबसे बड़ा सम्मान तो भारत में देश के प्रधानमंत्री ने किया। दूसरी बात, भगवान बुद्ध और बाबा साहब के विचारों, जो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी थे, उनके विचारों को बढ़ाने के लिए मोदी जी ने जो कदम उठाया है। दूसरी कदम सबको शिक्षा का है, बेटी बचाओ बेटी बचाओ का जो नारा दिया उन्होंने, ये देश के लिए सम्मान है। और मोदी जी ने तो कभी कहा नहीं हिंदू राष्ट्र की बात तो करते ही नहीं है, वो सबके विकास करते हैं।
सर हमने देखा है बलात्कार पे बलात्कार हो रहा है, कानून बने जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन सर बलात्कार नहीं रुक रहा है, कैसे रोकेंगे आप लोग?
देखिए, प्रधानमंत्री जी का कदम बहुत अच्छा है और बलात्कार रु, रुकने के लिए उन्होंने बड़ा अच्छा कदम करा है। आपको देखा कि कश्मीर में प्रधानमंत्री जी ने एक सोच पैदा किया और प्रधानमंत्री जी ने वहाँ से सरकार की परवाह नहीं किया। उन्होंने कहा कि देश के जवानों की होना चाहिए और देश के जवानों पे जो आंख उठाएगा उसको हम मुँह तोड़ जवाब देंगे। और देश में आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री जी का एक निर्णय है, देश का ऐसा प्रधानमंत्री पहली बार देश में आया है जिसका एक निर्णय है कि सबके सबका साथ सबका विकास, दलित हो, गरीब हो, मजलूम हो, चाहे वो मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, किसी के लिए उनका एक भाव है। जम्मू कश्मीर में जब भी आपदा पड़ी है, प्रधानमंत्री ने जात पात नहीं देखा और उन्होंने सहयोग किया। तो इस देश में इस तरह का प्रधानमंत्री हमें मिला है। लेकिन विपक्ष के हाथ में, विपक्ष के हाथ में कुछ है नहीं, विपक्ष को गलत ढंग से इस्तेमाल करने का आदत पड़ी है।
सर यहाँ पर आप लोगों का बैठक में हमने देखा हरियाणा से भी लोग आए, कौन कौन स्टेट से आए हैं सर?
सारे स्टेट से लोग आए, हरियाणा से आए हैं, पंजाब से आए हैं, जम्मू से आए हैं, अपना तेलंगाना से आए हैं और बंगाल से आए हैं, गुजरात से आए हैं, महाराष्ट्र से आए हैं, मध्य प्रदेश से आए हैं, सारे स्टेटों के लोग हैं। और एक एक निर्णय लेकर के हम लोग करते हैं। भारतीय बौद्ध संघ पूरे एक निर्णय लेता है कि हमें समाज के लिए कार्य करना है, देश के लिए कार्य करना है, देश के हित के लिए कार्य करना है।
सर अभी आप लोगों का तालकटोरा स्टेडियम का जो आपने बताया है उसमें पहला स्टेप क्या होगा? आप जनता आपको देख रहे हैं सर, और लोगों का एक होप होगा जब ये देखेगा, टेलीकास्ट होंगे और देखेंगे लोग कि हाँ कुछ तो कोई तो खड़े हो। अच्छा सर, पहला क्या आप स्टेप क्या लेंगे आप बताइए?
हमारा पहला मकसद है कि मानव मानव को कल्याण के लिए हम लोग कार्य कर रहे हैं। सामाजिक समरसता जो है उसके माध्यम से देश में विकास के लिए हमारा पहला स्टेप है, वही हम लोग सामाजिक समरसता के लिए कार्य कर रहे हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि पूरे देश में आ, कई जगह दलितों के साथ अत्याचार हुआ, लेकिन उस अत्याचार को आप कैसे ख़त्म करेंगे? क्योंकि अत्याचार को ख़त्म करने के लिए घाइयों जो खाइयाँ होती हैं उसको भरने का काम भारतीय बोध संघ कर रहा है। हम कोशिश करते हैं कि जुल्म करने वाला और जुल्म सहने वाला दोनों को एक साथ लाएं और दोनों को एक प्लेटफार्म पे खड़ा करें कि भाई इस देश के लोग हैं, मूल निवासी हैं, ये भी देश के लोग हैं, इन पे जुल्म नहीं होना चाहिए। तो बैर से बैर नहीं, भगवान, मैंने पहले भी कहा कि भगवान buddha ने कहा अवैर से अवैर नहीं, बैर से बैर नहीं, अवैर से अवैर मिटता है, यानी किसी व्यक्ति को गले लगाने से बनता है, चाहे वो देश का कोई भी व्यक्ति हो, किसी भी धर्म को, हम उसको गले लगा करके इस देश को अमन चैन रखना चाहते हैं।
सर एक लास्ट क्वेश्चन है, सत्ता में अभी मोदी जी है, बीजेपी सरकार है, सत्ता में है, इसीलिए आप क्या सत्ता के खिलाफ कुछ नहीं बोलना चाहते?
ऐसा नहीं है। देखिए मैडम जी, सत्ता के खिलाफ जब सत्ता में ऐसा कुछ है ही नहीं है तो हम सत्ता के खिलाफ की बात नहीं करते हैं। मोदी जी इस देश का अच्छा काम करें। अभी चार साल मोदी जी हुआ, जिन लोगों ने इस देश में पचपन साल राज किया है उन लोगों ने देश के लिए क्या किया? मोदी जी ने तो अभी चार साल में बहुत अच्छा विकास की बात करें और बहुत ऐसे योजनाएँ उन्होंने चालू किया है जो योजनाएँ गाँव तक पहुँच रही हैं। जो महिलाएँ थीं, आपको मैं बता दूँ, जिनके पास में जब जैसे आज बरसात हो रहा है, बरसात के मौसम में लकड़ियाँ नहीं थे तो उनके घरों में खाना नहीं मिलता था, चावल रहता था, गेहूं मिलता था, लेकिन खाना नहीं मिलेगा। लेकिन मोदी जी ने एक ऐसा किया कि सबको सिलेंडर बंटवाया, घर घर में सिलेंडर मिलने के बाद आज वो अपने बेचैन से तीन करोड़ लोगों को उन्होंने ये दिया है। तो देश के प्रधानमंत्री जी निचले स्तर पर कार्य कर रहे हैं, हवा में काम नहीं कर रहे हैं, वो निचले स्तर पर काम कर रहे हैं। और उनका यही मकसद है कि दलित हो, गरीब हो, मजलूम हो, उनको हमें कैसे आगे बढ़ाना है और आगे बढ़ाने के लिए अगर पहली पंक्ति में खड़ा करना है तो सामाजिक समरसता के माध्यम से हो सकता है। ये प्रधानमंत्री जी की सोच है।
कहीं ना कहीं आपका भी एम वही है सर।
हाँ, मेरा मकसद है कि इसीलिए हम लोग प्रधानमंत्री जी का पूरा सहयोग करें।
हम ये बोल सकते हैं कि सबका साथ सबका विकास आप भी करेंगे।
हाँ, सबका साथ सबका विकास होना चाहिए, हम भी उसके साथ हैं।
<clears throat> इनका कहना है कि सबका साथ सबका विकास, वही बात लेके ये भी चल रहे हैं। क्या ऐसा होगा? जनता की क्या विकास होंगे या सबका साथ होगा? तब तक आप लोग देखते रहिए INDIA FIRE NEWS। नमस्कार।